आपका फीवरिबल कलर कौन सा है जो आपको धन का अकरशन केंदर बना देगा। कौन सा है आपका लगी कलर और उसको कैसे यूज़ करना है। अपनी लाइफ में कहां तहां उस कलर को आप लगा सकते हैं। तो सिखाऊंगे आपकी जनम कुर्ली में आप अपने धन की ग्रह को कैसे देखें और कैसे उसे मजबूत करें। तो चलिए शुरू करते हैं। ग्रहों की बात गुरुमा के साथ। अपका जो लखी कलर है, आपके राशी के अनुसार, अगर आप इसको यूज़ करते हैं, वह सही घंग से यूज़ करते हैं। तो ये डेली मेसिस पे आपको एक पॉजिटिव एनरजी देता है। अगर आपके राशी मीन राशी है, यानि की पाइसिस राशी है, या फिर आपके नाम का प्रतम अक्षर इनमे से किसी एक अक्षर से प्रानु हो रहा है। ऐसी स्थिते में आपको नारंगी यानि की ओरेंज कलर और उसके शेड्स बहुत ही फेवरेबल है। आप जितना इनको यूज करेंगे आपके लिए मनी के मागनेट की तरह काम करेंगा, धन आपकी ओर आकरशित होगा और आप धन के आकरशन बिंडू स्पते बंते जाएगे। अब मैं आपको बताने जा रहे हूँ आपके लखी कलर को, आपके फेवरेबल कलर को आपको कहां कहां यूज करता है। आप इस कलर को देली कपड़े जो पहनते हैं उसमें यूज कर सकते हैं। जितना जादा आप अपना फीवरिबल लखी कलर यूज़ करेंगे उतना जादा वो आपको बेनिफिट करेंगा धन को आपके ओर आखर्शित करेंगा आप चाहें तो इसको अपने वाल कलर में भी यूज़ कर सकते हैं जिस कमरे में आप बैचते हैं उसके अंदर भी इन कलर को आप आड़ कर सकते हैं पेंट करा सकते हैं जो टेबल्स है चेर्स है जो उसकी जो अपॉल हैस्ट्री है उसका जो कपड़ा है उसमें आप यूज़ क तो उतना आपको अच्छी बाइब्रेशन लेकर के आएगा, साथ ही आपके जो सोने वाली बेडशीट है, यह बहुत जरूरी होते है, आप जिस कलर पे सो रहे हैं, वो आपको उसी तरीके से वो जो कलर है वो आपको एफेक्ट करता है, आपके चक्रा उसको भी वैलेंस करता ह तो इसलिए आप उस कलर को अपने बेडशीट में भी यूज़ कर सकते हैं, आप उसे पने मुबाइल के वाल पिपर में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जितना लखी कलर को देखोगे, उतना लखी बनोगे, अपने कार में आप इसे यूज़ कर सकते हैं, आप घर के बाह पस ही मत समझेगा कि गुरुमा ने हमको बता दिया है तो हम बस ये तीन उपाई करके घर पे बैठ जाएगा और धन हमारी और खूब चलके आता जाएगा लेको महनत तो आपको करनी है करम तो प्रधान है ही इस करम भूमी में लेकिन हाँ जो महनत कफल आपको नहीं मिल रहा ह इस तरह के उपाई करने से वो महनत कफल आपको मिलने लगता है अगर आपको लगता है कि गुरुमा आप बहुत उपाई कर लिए हैं ठक गए हैं समझ नहीं आता क्या करें तो बिलकुल मत परिशान होई आपकी गुरुमा हमेशा आपके साथ है जिन लोगों के पास धनकी क कमी है उनके लिए हम फ्री जंदा दर्पार लगाते हैं आपको किसी भी गुरुमार सुभे 11 बजे से दो बजे तक आकर के हमसे मुलाकात कर सकते हैं एक रुप्या हम उसमें चार्ज नहीं करते हैं आपको फ्री उपाई बताएंगे आपकी गुली देखेंगे आपको पराम अगर आपको धन की समस्या नहीं है घर बैठे बैठे उपाई लेना चाहते हो फिर भी जिन्ता मत करो वीडियो कॉल अपॉइंटमेंट आप बुक करा सकते हैं जो नंबर आपके पास हमारी संस्था के फ्लाश हो रहे हैं हमारे मंदिर के फ्लाश हो रहे हैं उस पर आप कॉ क्या लगता है आपको उपाई काम करते हैं या आपको लगता है यह सारी चीजे सुपरस्टिशन है अंधविश्वास है तो चलो किसी से मिलवाती हो जिन्हों ने उपाई किये हैं और उनको उसका प्रभाव भी महसूस हुआ है उसके बाद आपको बताऊंगी कि अपनी जन करने के लिए थे जिनमें एक मीलम है एक मुगा है एक अमेरिकन डाइमंड है तो इन रिंग्स को पहनने के बाद हां कुछ पॉजिटिविटी मेरी लाइफ में आई थी उस समय मैं एक कोर्ट केस में फसा हुआ था और चांसे बन रहे थे कि मैं अरेस्ट हो सकता था जो स्टोन्स कहना थे उन से मैं अभी तत बचा हुआ हूँ और 2020 में सभी के काम डाउन हो गए थे लेकिन फॉर्शिनेटली हमारा जो बिजनिस था कैरियर का स्प्लाइचेंग मेनेजमन का यह बहुत ज्यादा बढ़ गया था इसके वज़े से मुझे बाकी लोगों की तरह काम नहीं चोड़ना पड़ा था हमारा काम बढ़ गया था 2020, 2021, 2021, 2022 में भी हमारा काम बढ़ आया है इंक्रीमेंट भी हुए है तो इसके लाबा मैंने फिलाल अभी एंसेस्ट्र प्रोपर्टी है एक पिताजी की तरफ से में दिवी है वहां थोड़ा फाइदा हुआ है आप अपने धन की स्थिति को समझ सकते हैं आप सबके पास अपनी जनम खुली तो होगी ही तो जो उसका लगन चार्ट होता है जहां पे लगन लिखा होगा वो जो पहला टेवा होता है उसको खोलीजे अब इसमें आपने तीन ग्रहों को देखना है क्योंकि धन संबंदी त सुख सुविधा होती है उसको कहीं से भी एक लग्शूरियस लाइफ मिल जाए चाहे ऐसा व्यक्ति किसी भी गरीब घर में जनम ले लेकिन धीरे-धीरे करके उसके जीवन में यह सारे सुख सुविधाय चाहे वो घर हो चाहे गाड़ी हो चाहे अच्छा रहन सहन और अच् आपको दिखा रही हूँ टेबल उस टेबल को ध्याद से देख लो शुक्र इन घर में या इन राशी में बैठे नहीं होने चाहे सबसे पहला तो इंपोर्टन चीज आपको देखनी है आपको शुक्र नीच का ना हो यानि कि छे नंबर राशी में नहीं बैठा हो अगर छे है धन की स्तिती हमीशा अची बनी रहेगी और भी शुक्र के जो अच्छे घर होते हैं जो अच्छी राशी होती है जो मित्र घर होते हैं वो सब में आपको इस टेबल में दिखा रही हूँ आप इसको देख के समझ सकते हैं अब आपने अपना शुक्र देखना है और शुक जिए लिए कि अगुद्ध लक्षभी पचारख़ं के अगहार आपके जीवन में धन की कमी है तो बुद्ध के स्थिति देखने मी बहुत जरूरी तो आपके खुड्धु बुद्ध ग्रेक स्थिति देखे कि कौन सी राशी में बैठा है। बुद्ध 12 नंबर राशी में नहीं होना चाहिए। जहां मीन राशी है बारा नंबर लिखा है। अगर आपका बुद्ध वहां है तो पक्का भाईया गडबड है। फिर तो आपको उसको ठीक करना पड़े लिखें है। श्रें नमबर राशी में हो गया आपके लिए अच्छा है। और इसके लिए बुद्ध अच्छा है या नहीं कौन से नंबर आपकी राशी में बैठा है वह टेबल देखें और इस क्रीं शोर्ड भी आप ले सकते हैं। देख करके आप अनुमान लगालीजे क आपके ले बुछ अच्छा है, पूरा है या सब्स है। एक मंदिर को चलाने के लिए, एक आश्रम को चलाने के लिए, एक धानिक से लिए तो अर्थ की आवशक्ता है। तो उसको चलाने केलिए मैं स्वेम इसका प्रयोक करते हूorno और मेरी जितने भी भक्त हैं, जब को आर्थिक दिक्कत आती है तो वही सजेस्ट करते हूं आप लोगों के लिए जो हमने नोगरे का लॉखिट बनाया है जिसे हम सर्मनु कामना सिध्धी लॉखिट कहते हैं उसमें भी हमने एक करकोडी लगाई है कि मातालक्षमी को करकोडी बहुत प्रिया है और जब हम इस कर करकोडी को मातालक्षमी की जो श्री सुक्त का जो स्थोत्र है जो पाठ है जो रिचाए है इससे हम मंत्र सिध करते हैं तो तब उसका फल आपको कई गुना हो करके मिलता है मातालक्षमी प्रसन होते हैं और जितने भी लोगों ने आज तक सर्मनु कामना से दी लॉकित पहन है उनके आर्थिक समस्या जरूर हुए है अगर आपको धन संबंदी ऐसी समस्या है तो आप श्री सुप्त का रोजाना पार्ट करें और चाहे तो हमारी गुर्मा फाउंडेशन एवं शरीपीट मंदिर से आप वो लौके यापने लिए पंगा सकते हैं अब बात करते हैं तीसरे ग्रह की रहस्पति अगर आपका अच्छा होगा तो आपके लाइफ में कहीं न कहीं से आपको एक अच्छा जीवन दिला ही दिखा बान सम्मान रहेगा मात में धन विवस्ता वी बड़ेगे क्योंकि आज के स्कलिप में जिसके पास धन है उसके आप भी है उसके पास लोग भी है उसका प्यास है उसके एक अच्छा सोश्ल सकर पर दिखatorio अगर को ऑजिवारा कि पना है अब आपने देखना है अपनी जर्यमकुर्णी में में ब वह हमेश्या सम्मान में नहीं मिलेगा और धन से भी तंग रहेंगे। अगर आपका जो ब्रहस्पति ग्रह है वो अच्छी जगें बैथा है, यानि कि चार नंबर राशी में बैथा है, करक राशी में बैथा है, तो उच्छ का है, अच्छे फल देगा। अपनी ही राशी में बैथा है, धनू में बैथा है, मीन में बैथा है, यानि 9 नंबर में है, 12 नंबर में, तो भी अच्छे फल देगा। बाकि आपके कौन इसी राशी में है, आपको स्टेबल से टाली कर सकते हैं। अब ये तो मैंने आपको बेसिक एक बता दिया, वैसे बहुत सारी चीजे और देखी जाती है धन की स्थिती के लिए, लेकिन एक बेसिक आइडिया मैंने आपको दे दिया है, अब इसमें माली जी कोई ग्रह आपका किसी कुरूर ग्रह के साथ मैठा है, तो उसका प्रभाव क हो जाएगा, किसी ग्रह की दृष्टी उस पर पढ़ रही है, लाहू की तु परिशान कर रहे है, तब भी दिक्कत आती है, लेकिन फिर भी मोटा मोटा इससे आप अंकलन कर सकते हैं, कि आपके घर के स्थिती जीवन भर कैसी रहेगी, और कैसे इसको बढ़िया भी करना है, वो भी मैं आपको लास में बताऊंगी, तो वीडियो को छोड़ के मच जाएगा, अब दूसरी एक और चीज़ आपको अपनी जनम कुणली में देख ली है, जनम कुणली में एक सी लेकर के 12 घर होते हैं, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं, पौन सा घर किस चीज क आपको पूंसरी में कोई अच्छा क रहे है, तो अपको भ देगा, या तीनों में से जो मैंने आपको बताया है, शुक्र, बुध और ब्रेश्पति अगर ये बैठे हैं, ऑर अच्छे के बैठे हैं, तो धनकी स्तिति जीवन बेर बहुर अच्छी रहें, अब आपने अपन इसके आगे भावेश की स्थिती भी देखी जाती है यानि कि उस भाव का जो स्वामी है उसकी स्थिती क्या है उसके हसाब से भी हम देखते हैं लेकिन इससे आपको एक आइडिया लग जया होगा कि आपके ग्रह धन के कैसे हैं लेकिन एक और रूम समझ लो इक आदिश भाव में कहते हैं जो भी ग्रह बैठा हो चाहे वो नीच हो चाहे वो प्रूर हो वो भी अच्छा परिणाम देने लगता है लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि परिणाम अच्छा नहीं आ रहा है मुझे वो रिजर्ट जो मेरी मेहनत का मिलना चाहिए वो नहीं मिल रहा है तो मैं आपको इन तीनों ग्रह को अच्छा करने के लिए उपाई बता रही हूँ इस उपाई को आप फॉलो करिए छोटी-छोटे घरी लूप आए है आपको धन की स्थिती जरूर बैतर होती हूँ दिखाई देगी मात्रे किस दिन करके देखो बहुत चीज़े बैटर होगी उसकी बार एक बार आकर कि या तो गुरुमा से दिली में मिलना ये तो भुझे फोन कर लेना वीडियो को अपॉइंटमेंट लेना मैं आपको आगे क्या करना है वो बताओं पर शुक्र करें अच्छा नहीं है आपको पता चल गया है नीच राशियों में बैठा है या शत्रु राशी में बैठा है ऐसे में क्या करेंगे शुक्र को अच्छा करो बलवान करने के लिए क्या करो उसके लिए आपको रोजाना पर्फ्यूम का Bruce करना है नाच्छाल इत्र या पर फ्यूम आप लगाना शुरू करें अब ये मत कहना कि गुरुमा हमें अच्छा नहीं लगता है, अरे आपको नहीं अच्छा लगता है, शुकर देवता को तो लगता है, उनके खुशी के लिए आपको लगाना है, अच्छा सा कोई फ्लोरल सेंट आपको लगाना है, पर्फ्यूम लगा सकते हो, दियोडेंट इत्र भी आप रेयोग कर सकते हो, या अपने राशी अनुसार भी आप पर्फ्यूम का यूज़ कर सकते हैं, वह मैं आपको आने वाले कुछ वीडियोस में आपको कौने सा फेवरेबल आपके लिए पर्फ्यूम है, आपकी राशी के हिसाब से भो बताऊंगे, लेकिन आप श और उसके बाद आप उसको किसी मिट्टी में फैकना, ना तो डस्पिन में फैकना, ना नाली में गिराना, आप उस इलाइची को मिट्टी में या तो गार दीजे, गार नहीं सते हैं, तो मिट्टी में आप डाल दीजे, रख दीजे, लेकिन डस्पिन या नाली में मत फैकन इससे रोजाना स्नान करोगे आप देखो के 21 दिन के बीतर बीतर आपका शुक्र आपको अच्छा फल देने लगा है अगर आपको दिखा आपका बुद अच्छा नहीं है और हाँ एक और प्रश्णा आप लोग करेंगे कि क्या हम सारे उपाई कर सकते हैं तो तीनों ग्रह के उपाई भी आप साथ में कर सकते हैं उसमें कोई विरोधाबास नहीं है अब मालो आपका बुद ग्रह अच्छा नहीं है आपको पता चला नीच राशी में है या शत्रु राशी में है ऐसी स्तिती में आपने क्या करना है आपने रात के समय हरे मुंग की दाल साबुत लेकी आने हैं उसको भीगोना है एक मुठी और भीगोने के बाद जब वो बुलायम हो जाए सुखे के समय अपने खाने से पहले उसे पक्षियों में या कबूतरों के बीच में डाल दीजिए दूसरा उपाए करना है आपके आसपास जो भी माता का मंदिर हो देवी मा का मंदिर हो वहां सीवा कर तन मन धन जो आप कर सको वहां सीवा दो आप देखोगे आपके बुद्ध ग्रह जहां बच्चों को धरम सिखाया जाता हो अच्छा ज्यान दिया जाता हो वहां कुछ भी सेवा करनी है या दान करना है वहां दान करनी से ब्रहस्पती बहुत प्रसन होगे आपको अच्छे फल देंगे दूसरा आपको करना है ब्रहस्पती के लिए आपने अपना जो अब एक मिस्टेक आप हमीशा करते हैं उपाई खुब करते रहते हो कहते हो लगते नहीं अरे भाइया उपाई करते हो तो प्रार्थना भी तो किया करो भगवान को यह भी तो बताओ प्रभु मुझे यह चाहिए कल्यूग में तो माता अगर उसके सामने रो नहीं तो वो भी अवश्य करें अपने इश्ट से उस देवी देवता से जिसके लिए आप कर रहे हैं उनसे प्रार्थना करोगे वो प्रार्थना में इतनी शक्ति इतना भाव होता है कि वो उन तक जरूर पहुंचेगा और वो विवश हो जाएंगे कि वो आपको फल देंगे आज के लिए यही समाप्त करते हैं कि जो उपाई बताए हैं इसको जरूर अजमाई और फिर देखें सनातन हिंदु धर्में कितनी शक्ति हैं जैए शरी देव जैए श्री पुष्णा झाल